तो दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आप सभी को हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा कि KreditBee Application जो कि बहुत ही बड़ी कंपनी बन चुकी है लोन एप्लीकेशन की, ठीक है। तो मैं आज आपको बताऊंगा कि KreditBee Application से आपको loan लेना चाहिए या फिर नहीं लेना चाहिए। KreditBee Application की गुप्त जानकारियाँ आपको इसी video में बताऊंगा। तो दोस्तों video को आप कंप्लीट देखें और video पसंद आए तो video को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि और भी न्यू इन्फॉर्मेशन के साथ आपको video मिलती रहे। चलिए video को शुरू करते हैं। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे ये मेरा KreditBee Application है, ठीक है। अभी मैं इसको ओपन करूँगा और जैसे मैं ओपन करूँगा हमको इस प्रकार का इंटरफेस शो मिलेगा, शो होके खुल जाएगा जी एप्लीकेशन, ठीक है। मैंने इस एप्लीकेशन में अकाउंट पहले से बनाया हुआ है तो सिर्फ ये मेरी डिटेल मैच करेगी, ठीक है। अभी मैं आपको बता दूं कि ये जो KreditBee Application है जी आरबीआई और एनबीएफसीएस से रजिस्टर्ड है। पहली बात तो मैं आपको यहाँ पर क्लियर बता देता हूँ, ठीक है। अब दूसरे नंबर पे आपको बता दूं कि KreditBee Application मुझे तीन हज़ार का loan अभी प्रोवाइड कर रही है, बट दोस्तों मैं loan नहीं लेकर बताऊंगा, मैं इसकी सारी सच्चाई आपको बताने वाला हूं KreditBee Application की, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों मैं अकाउंट पर क्लिक करता हूँ। अकाउंट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर मैं बैंक अकाउंट पर क्लिक करता हूँ और बैंक अकाउंट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे मेरी जो बैंक अकाउंट है वो KreditBee Application के साथ वेरीफाइड है, ठीक है। चलिए अब मैं इस एप्लीकेशन की सारी सच्चाई आपको बताने वाला हूँ, बस video को कंप्लीट आप देखते रहें। पहली बात तो दोस्तों जब मैंने इस एप्लीकेशन में loan लिया था तो मुझे बाईस सौ रुपये मिला था, ठीक है। बाईस सौ रुपये की loan के साथ साथ दोस्तों मैंने जब loan apply किया तो मेरे बैंक अकाउंट में उन्नीस सौ साठ रुपये आए, ठीक है। और दोस्तों ढाई सौ रुपये की प्रोसेसिंग फ़ीस तो पहले ही काट लिया इस KreditBee Application ने, ठीक है। इसके बाद दोस्तों जब मैंने इस एप्लीकेशन का loan रीपेमेंट किया तो दोस्तों ग्यारह सौ पैंसठ प्लस ग्यारह सौ पैंसठ रुपये की दो ई एम आई मैंने भरी थी, तो मुझे टोटल तीन सौ तीस रुपये, तेईस सौ तीस रुपये पे करने पड़े थे, ठीक है। तो दोस्तों सीधी सीधी बात करें तो KreditBee Application ने तीन सौ, चार सौ से साढ़े चार सौ रुपये मेरे प्रोसेसिंग फ़ीस के साथ में, यानी जो भी समझो इनका चार्ज हुआ वो काट लिया। और जब मैंने इस चार्ज को मल्टीप्लाई किया तो दोस्तों मुझे अट्ठाईस पॉइंट कुछ परसेंट के हिसाब का यहाँ पर इंटरेस्ट ब्याज देना पड़ा। तो दोस्तों पहली बात तो ये है कि KreditBee Application बहुत ही हाई रेट के साथ हमसे इंटरेस्ट लेती है। तो दोस्तों मैं तो कहूँगा कि किसी भी ऐसी एप्लीकेशन से आप loan ना ले जो बहुत ही हाई इंटरेस्ट के साथ आपसे पैसे ले, ठीक है।
अब मैं आपको ये बता दूँ कि लोन एप्लीकेशन से लोन लेना आपके लिए सेफ नहीं है, क्योंकि दोस्तों यदि आप एक भी दिन की ईएमआई लेट कर देते हैं तो ये बहुत ही ज़्यादा बाउंस मारते हैं, और जब आप टाइम से ईएमआई नहीं भरते तो आपको कॉल करने लगते हैं और आपको बहुत ही परेशान करते हैं। तो दोस्तों बचिए ऐसे एप्लीकेशन से। अब मैं आपको बता दूं KreditBee Application की और सच्चाई की बारे की। तो दोस्तों जब आप इसमें बैंक अकाउंट लिंक कर देते हैं तो आप पहली बात तो उस बैंक अकाउंट को रिमूव नहीं कर सकते, ये भी एक बहुत ही बड़ा पॉइंट है, ठीक है, प्लस पॉइंट है दोस्तों, आप रिमूव नहीं करते कर सकते। अब दूसरी बात दोस्तों KreditBee की सबसे इम्पोर्टेंट बात एक ये भी है, जब आप, आप, आप इसमें एक बार अकाउंट बना लेते हैं फिर आप इस अकाउंट को परमानेंटली क्लोज भी नहीं कर सकते, यानी कि आपने लोन लिया दे दिया तो भी आप इसको क्लोज नहीं कर सकते। लेकिन दोस्तों ये गलत बात है, KreditBee Application को क्लोज करने का भी ऑप्शन देना चाहिए और उसमें कुछ लॉकेट लगाना चाहिए कि यदि लोन आपका रीपेमेंट पे है तो क्लोज नहीं कर सकते, रीपेमेंट हो गया तो आप आसानी से क्लोज कर सकते हो, आसानी से बैंक को भी रिमूव कर सकते हैं, ऐसा इसमें फीचर्स आना चाहिए, ठीक है। उसके बाद दोस्तों और एक जानकारी बता दूं कि जो KreditBee Application है इसमें आप कस्टमर केयर का नंबर देखेंगे तो दोस्तों आपको कस्टमर केयर का नंबर मिल जाएगा इजी तरीके से। बट जो कस्टमर केयर का नंबर ये KreditBee Application वहाँ पर शो कराती है, अपनी हेल्प सेंटर पर जा कर के आप देखेंगे तो कस्टमर केयर का नंबर मिल जाएगा। लेकिन जब आप उसमें कॉल्स करेंगे मेरे भाइयों तो यहाँ पर आपकी कॉल भी रिसीव्ड नहीं की जाएगी और कॉल को भी कट कर दिया जाता है। तो जाने कि आपको किसी भी प्रकार की कोई भी जानकारी यहाँ पर KreditBee Application की तरफ से नहीं दी जाएगी। अगर आप इनको ईमेल भी करते हैं तो ये ईमेल का भी जवाब नहीं देते। दोस्तों अगर आप ऐसी कंडीशन में फंस जाते हैं ना तो आप इनसे मदद बिल्कुल नहीं मान सकते, मान, मांग सकते हैं। सिर्फ इनकी परेशानी से आप परेशान होकर के लोन चुकाने पर ही मजबूर हो जाएंगे। तो दोस्तों लोन चुकाना चाहिए, बट दोस्तों बहुत ही ज़्यादा बाउंस मारते हैं यदि आप एक भी दिन की ईएमआई लेट हो जाती है। तो गाइस ये सब KreditBee Application के अंदर होता है कि यहाँ पर कस्टमर का नंबर भी नहीं लगता और अकाउंट ब्लॉक भी नहीं कर सकते, बैंक अकाउंट को रिमूव भी नहीं कर सकते। तो कमाल का फंडा है दोस्तों, कमाल का लूट मचा के रखी है इन एप्लीकेशन ने। और गाइस मैं आपको बता दूं कि जितनी भी लोन एप्लीकेशन है सारी की सारी लोन एप्लीकेशन बेकार की हैं। ये बताइए तीन हज़ार का कोई लोन होता है? तीन हज़ार का लोन दे रही है वो भी दो महीने में, और बाउंस की बात करें तो पाँच सौ रुपये के ले रही है ये। बट दोस्तों पाँच सौ रुपये की अगर बात करें तो मल्टीप्लाई ढाई सौ ढाई सौ रुपये दे रहे हैं दो महीने में एक्स्ट्रा चार्ज के हिसाब से। तो दोस्तों यहाँ पर अट्ठाईस परसेंट पच्चीस परसेंट के हिसाब से हमसे इंटरेस्ट चार्ज लिया जा रहा है। तो दोस्तों ये बहुत ही हाई कॉस्ट हो जाता है। तो मैं तो कहूँगा दोस्तों आप इधर उधर से उधार मांग लें वो अच्छी बात है, बट आप भूखे मर जाइए मगर ऐसे एप्लीकेशनों के साथ आप लोन की बिल्कुल उम्मीद ना करें और ना ही आप लोन लें।
अगर आपको ज़्यादा इंटरेस्ट पे करने से भी मज़ा आता है तो आप लोन ले सकते हैं बहुत ही ईजी तरीके से, कोई दिक्कत बात नहीं। मैंने यहाँ पर बाईस सौ रुपये का लोन लिया था और मैंने यहाँ पर तेईस सौ साठ रुपये पे किया था और मैंने KreditBee Application का पूरा लोन पे कर दिया, ठीक है। एक बात और है दोस्तों, यहाँ पर बहुत सारे बंदे ऐसे भी बोल रहे हैं कि हम KreditBee Application loan पे कर देते हैं बट वो पे होता ही नहीं है और हमारा बाउंस पे बाउंस लगता रहता है। तो दोस्तों ये भी एक प्लस पॉइंट है कि यहाँ से हमने रीपेमेंट कर दिया और रीपेमेंट हो गया KreditBee के पास में, फिर भी बाउंस लग रहा है। तो दोस्तों ऐसे में तो आपको ये एप्लीकेशन बर्बाद करके रख देगी, क्योंकि आप इसमें जानकारी भी नहीं ले सकते, कस्टमर केयर का सपोर्ट भी नहीं मिल सकता आपको, तो आप करेंगे क्या, आप तो बर्बाद हो जाएंगे। तो दोस्तों ऐसे एप्लीकेशन से आप बचिए, इंपॉर्टेंट बात है दोस्तों, आप ऐसे एप्लीकेशन से लोन ना लीजिए, मेरी रिक्वायरमेंट यही रहेगी। बट दोस्तों आगे आपकी मर्जी। तो वीडियो कैसा लगा दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले ताकि नई नई जानकारी आपको और मिलती रहे। मिलता हूँ मैं एक और वीडियो में बहुत जल्दी, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।